स्वागत है आप सभी का GAYATRI COLLEGE SANCHORE की ऑनलाइन क्लासेस में। आज हम लोग बात करेंगे बीएससी पार्ट फर्स्ट के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। तो बीएससी पार्ट फर्स्ट zoology की आज हम बात करेंगे। जिन स्टूडेंट्स ने बीएससी पार्ट फर्स्ट में एडमिशन लिया है तो उनकी जानकारी के लिए मैं ये बता रहा हूँ कि zoology के तीन पेपर हैं। जो फर्स्ट पेपर है zoology का, वो प्राणी विविधता एवं उद्विकास, एनिमल डाइवर्सिटी एंड इवोल्यूशन का है। तो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर उस पेपर के वीडियोस अवेलेबल है, आप उन्हें देख सकते हैं। इसी प्रकार बीएससी पार्ट फर्स्ट zoology का जो सेकंड पेपर है वो अपृष्ठवंशियों की संरचना एवं कार्य का है, यानी जो नॉन कॉर्डेट्स हैं उनकी संरचना, उनकी स्ट्रक्चर और उनके फंक्शन से संबंधित ये पेपर है। तो आज के इस लेक्चर से मैं zoology के सेकंड पेपर के कुछ टॉपिक आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा। और जो zoology का तीसरा पेपर है वो आपके कोशिका विज्ञान एवं आनुवंशिकी का एक पेपर है, सेल बायोलॉजी एंड जेनेटिक्स। तो उस पेपर के भी कुछ लेक्चर मैं इस चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ, आप वो देख सकते हैं। तो आज से अगले कुछ दिनों तक हम लोग केवल zoology के सेकंड पेपर से संबंधित कुछ टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो आज उसी क्रम में मैंने एक टॉपिक सेलेक्ट किया है आप लोगों के लिए, और आज का जो मेरा टॉपिक है वो है water vascular system.
हिंदी में अगर मैं इसे कहूँ तो इसे हिंदी में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। सिंपली आप इसे हिंदी में जल संवहन तंत्र इस नाम से जानते हो। कुछ बुक्स में इसे बीथी तंत्र इस नाम से भी दिया गया है। तो आज हम बात करेंगे water vascular system की, जल संवहन तंत्र की, बीथी तंत्र की। तो स्टार्ट करते हैं आज के Topic को। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बड़ा क्वेश्चन यूनिवर्सिटी के एग्जाम में इस Topic से संबंधित पूछा जाता है। तो शुरू करें आज का Topic. इस स्लाइड के अंदर मैंने water vascular system, जल संवहन तंत्र के एक आरेख को ड्रॉ करने की कोशिश की है। तो पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो ये जल संवहन तंत्र है, ये आपको फाइलम इकाइनोडर्मेटा, संघ इकाइनोडर्मेटा के जो भी जंतु हैं, जिसमें समुद्री तारा, स्टारफिश, सी अर्चिन, इकाइनस, ऐसे कुछ जंतु आते हैं। तो फाइलम इकाइनोडर्मेटा के जंतुओं में ये जल संवहन तंत्र, water vascular system उपस्थित होता है और इस तंत्र की उपस्थिति इकाइनोडर्मेटा जंतुओं की एक प्रमुख विशेषता है। इस संघ के अलावा किसी अन्य संघ के जंतु में ऐसा कोई तंत्र, ऐसा कोई सिस्टम उपस्थित नहीं होता है। तो यहाँ इस डायग्राम में मैंने जो समुद्री तारा, जिसको स्टार फिश सी स्टार के नाम से जानते हैं, उसके जल संवहन तंत्र को एक आरेख के रूप में मैंने प्रदर्शित किया है। तो इस जल संवहन तंत्र के कुछ घटक हैं, उन घटकों से मिलकर ये तंत्र बना हुआ है। तो डायग्राम में ये समझने की कोशिश करेंगे कि वो घटक कौन से कौन से हैं। नंबर एक, जो इस सिस्टम का पहला घटक है उसे मैडरीपोराइट के नाम से जाना जाता है। हिंदी में मैडरीपोराइट को प्ररंध्रक इस नाम से जाना जाता है। अगली स्लाइड में प्ररंध्रक के बारे में चर्चा करेंगे। तो पहला जो कंपोनेंट है जल संवहन तंत्र का, वो मैडरीपोराइट प्ररंध्रक है। प्ररंध्रक के बाद इस तंत्र का जो दूसरा घटक है वो ये वाली स्ट्रक्चर है, ये दूसरा घटक है। इसे स्टोन कैनाल, इसे हिंदी में अश्मनाल के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में भी अगली स्लाइड में देखेंगे ये किस प्रकार की संरचना है और इस water vascular system जल संवहन तंत्र में ये संरचना करती क्या है। दो स्ट्रक्चर हुई। इसके बाद इस तंत्र की तीसरी संरचना जो आपको ये, ये, ये और ये एक पेंटागोनल पंचकोणीय पांच भुजाओं वाली एक राउंडेड स्ट्रक्चर आपको दिख रही है, इसे रिंग कैनाल या वलय नाल के नाम से जाना जाता है। तो ये इस सिस्टम का तीसरा कंपोनेंट हो गया। तो ये दूसरा कंपोनेंट था और अभी हमने बात की इस तंत्र के तीसरे कंपोनेंट की। तो ये एक वलय नाल है, पंचकोणीय है, पांच भुजाओं वाली है। फिर इसके बाद इस तंत्र का जो अगला घटक है वो आपको दिख रहा होगा कि जब हम समुद्री तारा, तारा मछली की बात करते हैं तो हम ऐसा पढ़ते हैं कि उसमें पांच भुजाएं हैं, फाइव आर्म्स होती हैं और प्रत्येक भुजा के अंदर ये ऐसी ऐसी एक स्ट्रक्चर निकलती है। तो प्रत्येक भुजा के अंदर जो ये नलिका उपस्थित है इसे जाना जाता है रेडियल कैनाल के नाम से। हिंदी में इसे अरीय नाल कहा जाता है। ये इस सिस्टम का चौथा घटक है, अरीय नाल, रेडियल कैनाल। तो रेडियल कैनाल का टोटल नंबर फाइव होगा और ये हर भुजा के अंदर उपस्थित होगी। इसके बाद हम बात करते हैं इस तंत्र के अगले घटक की। तो हम क्या देखते हैं कि रेडियल कैनाल यानी अरीय नाल से फिर कुछ नलिकाएं छोटी-छोटी निकली हुई है, जहां पर मैं ये अभी ग्रीन कलर से लाइनें कर रहा हूं। ये जो पांचवा भाग है इस तंत्र का, इसे हम लेटरल कैनाल यानी पार्श्वनाल के नाम से जानते हैं। फिर अगली स्ट्रक्चर के रूप में हम देखते हैं कि इस सिस्टम के अंदर जो नेक्स्ट पार्ट है, आपको इस तरह की कुछ संरचनाएं ऐसी दिख रही है, ये बनी हुई। ये इस सिस्टम का पांच छठा घटक है जिसे ट्यूब फिट नालपाद के नाम से जाना जाता है। अच्छा, इसके अलावा इन छह घटकों के अलावा इस जल संवहन तंत्र में हम देखेंगे कि जहां पर वो रिंग कैनाल है, वलय नाल है, वहां भुजाओं के साथ कुछ ब्लैक कलर की स्ट्रक्चर्स जुड़ी हुई है, दिख रही होगी आपको। तो हर भुजा के साथ ऐसी दो स्ट्रक्चर्स हैं, लेकिन जहां पर वो स्टोन कैनाल वलय नाल के साथ जुड़ती है उस भुजा में केवल एक है। तो आप क्या देखोगे कि टोटल वन, टू, ये थ्री, ये फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट और नाइन, ये टोटल नाइन स्ट्रक्चर्स हैं। ये इस सिस्टम का सातवां घटक है जिसे टिडमैन्स बॉडी या इन्हें रेसीमोज ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है। तो समुद्री तारा यानी तारा मछली के अंदर जल संवहन तंत्र की कैसी व्यवस्था है, उसके कितने घटक हैं, ये हमें इस आरेख से पता चलता है। अगली स्लाइड में हम बात करेंगे इस सिस्टम के बारे में। तो मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि ये एक इकाइनोडर्मेटा जंतुओं का यूनिक सिस्टम है, मतलब और किसी अन्य जंतु संघ में ऐसा कोई तंत्र उपस्थित नहीं होता है। दूसरी बात, इस सिस्टम को पढ़े उससे पहले दो जानकारियां जल संवहन तंत्र के बारे में हम लोगों को होनी चाहिए। पहला कि आखिर ये सिस्टम इकाइनोडर्मेटा जंतुओं में करता क्या है। तो इस सिस्टम का काम है गमन में, लोकोमोशन में हेल्प करना, सहायता करना। तो प्रमुख काम, अगर मैं प्राइमरी फंक्शन की बात करूं तो ये सिस्टम लोकोमोशन या गमन में हेल्प करता है। और भी इसके कई काम हैं, जैसे इसके जो इंपॉर्टेंट घटक हैं नालपाद, ट्यूब फिट, वो श्वसन में मदद करते हैं। इसके अलावा जल संवहन तंत्र उत्सर्जन में भी मदद करता है। लेकिन जो प्राइमरी फंक्शन है, जो इसका मुख्य फंक्शन है, वो केवल गमन में सहायता का होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात इस सिस्टम के साथ जो जुड़ी हुई है कि ये सीलोम के, सीलोम को हम देह गुहा के नाम से जानते हैं, तो इकाइनोडर्मेटा सीलोमेट जंतु हैं, इनमें वास्तविक देह गुहा पाई जाती है। तो उसी सीलोम के रूपांतरण से ये जल संवहन तंत्र इनमें निर्मित हुआ है। अब बात करेंगे इस सिस्टम के पहले घटक की, और पहले घटक का नाम है मैड्रीपोराइट। मैंने कहा था मैड्रीपोराइट को हिंदी में हम प्ररंध्रक इस नाम से जानते हैं। तो प्ररंध्रक एक्चुअल में क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट की एक प्लेट है। और अगर आपने समुद्री तारा की संरचना देखी है तो उसकी संरचना को हम अगर ड्रॉ करें तो इस तरह से एक सेंट्रल डिस्क है और ऐसे उस सेंट्रल डिस्क से ये पांच भुजाएं निकली रहती है। तो ये वाला जो पार्ट है इसका, ये वाला, ये सेंट्रल डिस्क है, केंद्रीय डिस्क है। इसी केंद्रीय डिस्क की दो सतह है, एक ऑरल जिसे हिंदी में मुख सतह कहेंगे और दूसरी एब ऑरल जिसे हिंदी में अपमुख सतह कहा जाएगा। तो जो ये मैड्रीपोराइट है, प्ररंध्रक है, ये समुद्री तारा की अपमुख सतह पर, यानी जिस सतह पर मुख है उसकी विपरीत सतह पर, जिसे एब ऑरल सरफेस अपमुख सतह कहा जाता है, वहां उपस्थित होता है। इसकी संरचना में लगभग 250 छोटे-छोटे छेद हैं जिनकी संख्या 250 के आसपास है। हर छिद्र की अपनी एक पोर कैनाल है, छिद्र नलिका है। ये सभी पोर कैनाल मिलकर एक संग्रहण नलिका, कलेक्टिंग कैनाल का निर्माण करती हैं और वो फाइनली एम्पूला में जाकर खुल जाती है। तो जल संवहन तंत्र में जल की एंट्री, पानी का जो प्रवेश होगा वो इसी मैड्रीपोराइट प्ररंध्रक से होकर होता है। और प्ररंध्रक पर क्या है, छोटे-छोटे लगभग 250 के आसपास छिद्र है जिनसे वो पानी भीतर आएगा और एम्पूला नामक संरचना में इकट्ठा हो जाएगा। अब बात करेंगे इस वाटर vascular system के सेकंड कंपोनेंट की, वो है स्टोन कैनाल। हिंदी में स्टोन कैनाल को हम अश्मनाल के नाम से जाना जाता है। अब इसे अश्मनाल क्यों कहा है? क्योंकि स्टोन कैनाल की अगर हम जब संरचना देखते हैं तो इसकी भित्ति पर कैल्शियम कार्बोनेट का जमाव हो गया है, इसके कारण ये कठोर हो गई है और इसीलिए इसे स्टोन कैनाल कहा गया है। एस आकृति की एक संरचना है। एम्पूला में जो जल इकट्ठा हुआ था ये उस जल को ले जाकर रिंग कैनाल, वलय नाल में ले जाके छोड़ देता है। तो एक्चुअल में अश्म नाल का काम मैड्रीपोराइट को वलय नाल यानी रिंग कैनाल के साथ कनेक्ट करने का होता है। उसके आगे एक स्ट्रक्चर है जिसका नाम है रिंग कैनाल, जिसे हिंदी में वलय नाल। मैंने कहा था ये पेंटागोनल, पंचकोणीय पांच भुजाओं वाली एक संरचना है।
तो जल है वो स्टोन कैनाल से होकर रिंग कैनाल में आ जाता है। यही रिंग कैनाल पे हम बात करेंगे टिडमैन बॉडी की, जिन्हें रेसीमोज ग्लैंड भी कहते हैं। मैंने कहा था इनकी संख्या नौ है, हर भुजा की आंतरिक सतह पर दो है, लेकिन जहां स्टोन कैनाल कनेक्ट होती है वहां इनकी संख्या केवल एक होती है। तो कुल मिला के समुद्री तारा में, तारा मछली के अंदर नौ रेसीमोज ग्लैंड हैं। अब इनके क्या कार्य हैं, तो अलग-अलग वैज्ञानिकों ने इसके बारे में अलग-अलग मत दिए हैं। तो संभावित कार्यों के बारे में इस स्लाइड पे मैंने डिस्कस किया है कि कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि ये जो संरचना है वो फिल्ट्रेशन डिवाइस का काम करती है, यानी जो जल अंदर आया जल संवहन तंत्र में, ये उसको फिल्टर करती है, छानती है। कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि ये एक एंजाइम फॉर्मिंग बॉडी है, इसके द्वारा कुछ एंजाइम स्रावित किए जाते हैं। और कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि ये लिम्फेटिक ग्लैंड लसीका ग्रंथि के समान कार्य करती है। अगली जो स्ट्रक्चर है water vascular system की वो है रेडियल कैनाल, जिसे हिंदी में हम अरीय नाल के नाम से जानते हैं। अरीय नाल प्रत्येक भुजा में है, तो समुद्री तारा में पांच भुजाएं हैं, इसलिए कुल पांच अरीय नाल वहां पर उपस्थित होती हैं। अरीय कैनाल से लेटरल कैनाल्स निकलती हैं हर ट्यूब फिट तक, तो हर भुजा के साथ कुछ नाल पाद ट्यूब फिट जुड़े हुए होते हैं। तो रेडियल कैनाल से पानी ट्यूब फिट में जाएगा, इसके लिए यहां पर लेटरल कैनाल या पार्श्व नाल उपस्थित होती है। फिर इस सिस्टम का सबसे इंपॉर्टेंट घटक ट्यूब फिट है, जिसे नाल पाद इस नाम से जाना जाता है। ये एक्चुअल में गमन के साथ साथ श्वसन में भी हेल्प करते हैं, रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। नालपाद की तीन स्ट्रक्चर हैं, एम्पूला, पोडियम और चूषक। ये तीन भाग एक नालपाद के होते हैं। एम्पूला इसका फूला हुआ भाग है, पोडियम एक अतिवृद्धि जैसी संरचना है और चूसक इसको किसी सतह के साथ चिपकने में मदद करता है।
अब बात जब हम समुद्री तारा तारा मछली की करते हैं तो उसमें तो ये सात घटक ही water vascular system के होते हैं। लेकिन तारा मछली के अलावा, जैसे मैं सी अर्चिन की बात करूं, इकाइनस की बात करें, सी अर्चिन को इकाइनस के नाम से जाना जाता है, तो कुछ अन्य इकाइनोडर्म्स में हम क्या देखते हैं कि एक आठवां घटक इस जल संवहन तंत्र में और मौजूद है, जिसे पोलियन वेसाइकल या आशय वाहिनी के नाम से जाना जाता है। ये पोलियन वेसाइकल जो है, जो तारा मछली में तो नहीं है, कुछ अन्य इकाइनोडर्म जंतुओं में है। ये पोलियन वेसाइकल एक्चुअल में इस जल संवहन तंत्र में पानी के, जल के दाब का नियमन करती है कि आवश्यकता अनुसार जल संवहन तंत्र में जल के दाब को बढ़ाया जा सकता है, जल के दाब को घटाया जा सकता है। तो आज हमने बात की संघ इकाइनोडर्मेटा जो जंतु हैं, जो समुद्री तारा तारा मछली इस संघ का जो एक जंतु है, उनमें water vascular system, जल संवहन तंत्र की, जिसे बीथी तंत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो आज का Topic आपको समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you all of you.